सभी को नून प्रणाम मंजपर वस्थित मानिय परुक अब्दुला जी हमारे परिवार के बड़े मानिय राना सोडी जी हमारे विश्णोई समाज के जो अभी अभी हमारे नए भाई बने हैं देविंदर भाई विश्णोई जी कुलदीब विश्णोई जी ताजा साथ और सभी मान भगों को नमन करता हूँ मुझे खुद पता नहीं था कि मैं यहाँ आज रहूँगा लेकिन एतना जान गया हूँ फिश्णोई समाज का प्यार जो ऐसा है कि एक बार पकड़ लेता है तो छोड़ेगा नहीं दो दिन तीन दिन पहले ही मिला हूँ मैं देविंदर भाई से तो भाई भी बन गए भाई का हक भी चाता दिया कि आपको तो आना ही है सुबह सुबह ठीक है भाई पहुँं जाएंगे लेकिन हलकि मैं राजस्तान में पला बढ़ा हूँ राजस्तान की मिट्टी से बहुत प्रेम है बहुत प्यारी-प्यारी यादे हैं दाल बाड़ी चूर्मा, केर सांगरी यही खाके बड़े हुए हैं वहाँ पे बिश्णोई मित्र कही रहे हैं, क्लास्मेट कही रहे हैं स्कूल में, मेयो कॉलज में, अजमेर में लेकिन तीन दिन पहले ही मुझे बिश्णोई समाज के बारे में तब तक तो लगता था सिर्फ कि बिश्णोई एक सरनेम है, जैसे हम अब रहे हैं वैसे बिश्णोई है लेकिन पहली बार मुझे एक देविंदर भाय ने ग्यान दर्शन दिया कि क्या है बिश्णोई समाज, बीस नो, बीस नोई और क्या सुन्दर बाते हैं इसके बारे में जो मैं सुनकर चौक गया और जब उन्होंने मुझे इतना बताया तो मैं उसी रात, उसी शाम घर जाकर मैंने आनलाइन विकीपीडिया पे गूगल पे सर्च मारा और गुरू जी आपके जामवेश्वर महराज जी के बारे में पढ़ा और जै दंग रह गया मैं कि पांसो साड़े पांसो साल पहले एक महापुरश जो आज युनाइटेड नेशन्स की मंच पर एन्वार्मेंटल बाते हो रही हैं जो ESGs के बारे में बता रहे हैं कि बच सस्टेनिबिलिटी के गोल्स बनाओ देशों के लिए रूल्स बना रहे हैं वोई गोरे जो दुनिया में सारे पेड काट चुके हैं अब वो बोल रहे हैं अब पेड आप उगाओ लोगों ने बहुत अलग-अलग मिशिन के लिए अपनी जान दी है और उनको भी सराँखों पर सलाम लेकिन पेडों को हमारी प्रकृती को निसर्क को बचाने के लिए जो बिश्णोई समाज का बलिदान है उससे उच्चा कोई बलिदान शायद दुनिया में नहीं है हमने जब अमरिता देवी की कहानी पढ़ी आखों में आसु अग वो उनकी बेटियां जिस तरह का उनका बलिदान आज भी सन सत्रासों से लेके आज भी याद किया जाता है तो मैं तो यही कहूँगा दिवेंदर भाई कुलदीब भाई आप भी आएं वैसे आप वैसे काफी हैंडसम हीरो लग रहे हैं मुझे लगता है कि इस टॉपिक पर बहुत सीरिसली फिल्म आपको बनानी चाहिए भारत के ही नहीं पूरे दुनिया के लोगों को जानना चाहिए क्योंकि यह एक बहुत अमुल्य हमारे देश का अमुल्य कोश है यह हिस्ट्री जो है हमारी यह जो हमारी यह कल्चर है जो विश्णोई समाज की इतनी सुंदर संस्कृती है इसे दुनिया में बटना चाहिए लोगों तक पहुँचना चाहिए आप विश्णोई समाज की बारे में गूगल करके देखिए दुनिया में ऐसा दृश्य आपको नहीं मिलेगा क्योंकि हर घर में मेरे घर में भी हम गाएं का दूद निकालते हैं और बच्चों को पिलाते हैं एक दुनिया में एक ही समाज है बिश्णोई समाज जहां पर अगर हिरन मर जाये तो उसके बच्चे को बिश्णोई हमारी माताएं अपने च्छाती से लगा कर अपने बच्चे की तरह दूद पिलाती है ये दुनिया में आपको कहीं और नहीं मिलेगा केवल तीन दिन में इतना इंप्रेशन मुझ पर जम गया है विश्णोई समाज का तो आप सभी को नतमस्तक होकर मैं प्रणाम करता हूँ बस इस सुन्द कारिय में मेरे लाएक कोई भी सेवा हो तो मैं हमेशा आपके साथ जुड़ा रहूंगा जैहिन विवेक ओबरा है यह प्लीज यह आप समझ लीजिये मैं कल से परसों से दिविंदर भाई जैसे मैंने कहा कि बिश्णोई समाज का एक चीज मैंने पहचान लिए कि एक बार पगड़ लेते हैं तो छोड़ते नहीं है तो कल से मेरे नाम के आगे विवेक ओबराई के आगे बिश्णोई लगाना शुरू कर दिया है इनोंने तो अब यह आपका समाज ही नहीं मेरा समाज है तो इसके लाए कोई भी सेवा हो चाहे वो सोशल वीडिया का प्रचार हो या genuinely जो मैंने कुछ समय पहले कहा कि विश्णोई समाज का फिल्मों में representation आपके talent का representation आपकी कहानियां आपकी संस्कृती का representation यह होना बहुत ज़रूरी है बहुत सुन्दर संस्कृती है पूरे भारत को ही नहीं पूरे विश्व को विश्णोई समाज के बारे में जानना चाहिए इसमें अगर गुरू जांबेश और महराज जी का आशिरवाद रहा तो हम जरूर कोई सहयोग करेंगे मदद करेंगे जैहन